प्रेम भैया करे श्री गणेश। Yes start.
नमस्कार दोस्तों, इस हफ्ते के वीकली वाणी के एपिसोड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए चलते हैं इस हफ्ते के कुछ मेजर इवेंट्स, न्यूज़ और ट्रिगर्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहली और महत्वपूर्ण न्यूज़ आ रही है कि इंडिया की जो Stock Market है ये बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट है पूरे विश्व में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंडियन मार्केट ने ईयर टू डेट जो है 28% रिटर्न दिया है। रशिया की जो मार्केट है उसने 23% और फ्रांस की मार्केट जो है वो थर्ड नंबर पे है 21%। लेकिन दोस्तों चाइना में जो क्रैकडाउन है उसकी वजह से चाइना की मार्केट बन गई है वर्स्ट परफॉर्मिंग मार्केट, और ये क्रैकडाउन जो है पिछले साल नवंबर से शुरू हुआ था। इसके बारे में हम अपने वीडियोस में काफ़ी बार चर्चा कर चुके हैं। तो दोस्तों चलते हैं अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ के ऊपर, ये भी चाइना से संबंधित है। तो दोस्तों चाइना ने जो है क्रिप्टो करेंसी के ऊपर एक तरीके का बैन लगा दिया है। उन्होंने सारी क्रिप्टो करेंसी ट्रांजैक्शंस को इलीगल घोषित कर दिया है। इसकी वजह से आपने देखा होगा कि बिटकॉइन जो है वो 5% उसके अंदर गिरावट देखने को मिली और वो बयालीस हज़ार डॉलर के नज़दीक आ गया और उसने चालीस हज़ार का लेवल भी टच किया था। तो दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है क्योंकि चाइना जो है वर्ल्ड की सबसे बड़ी इकोनॉमीज़ में से एक है। तो उन्होंने क्रिप्टो करेंसी को अगर बैन किया तो क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन के लिए ये एक अच्छी खबर नहीं है। दोस्तों अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ आ रही है हमारे सेंट्रल बैंक की तरफ से। आरबीआई ने 15,000 करोड़ की बॉन्ड बाइंग अनाउंस की है 30 सितंबर को। बेसिकली दोस्तों ये ऑपरेशन ट्विस्ट है और ये ऑपरेशन ट्विस्ट होता क्या है यहाँ पे मैं आपको स्क्रीन पे दिखाना चाहूँगा। एक सिंपल लैंग्वेज में अगर समझा जाए तो ये एक तरह का इंटरवेंशन होता है सेंट्रल बैंक का, जहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ को स्टिम्युलेट करने के लिए एक लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट्स को कम रखा जाता है। तो यहाँ पे ये इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ने नहीं दिया जाता ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ बनी रहे। लोअर इंटरेस्ट रेट ऐसा माना जाता है कि वो इकोनॉमिक ग्रोथ को फ्यूल करते हैं क्योंकि लोग अपनी स्पेंडिंग इंक्रीज कर देते हैं। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अगर आप डेट फंड्स के अंदर निवेश करते हैं तो यहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स के ज़्यादा बढ़ने की संभावना नहीं है क्योंकि सेंट्रल बैंक शायद अभी इकोनॉमिक ग्रोथ को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा है और इन्फ्लेशन भी 6% के नीचे है। तो इस पर्टिकुलर ऑपरेशन को ऑपरेशन ट्विस्ट कहा जाता है। तो ये ऑपरेशन ट्विस्ट जो है ये 30 सितंबर को किया जाएगा और यहाँ पे जो बॉन्ड यील्ड है उसके कम होने की संभावना है। और उससे क्या है कि अगर आप मान लीजिए लॉन्ग टर्म डेट फंड्स के अंदर निवेश करते हैं तो आपको तो शायद फ़ायदा होगा, लेकिन जो लोग शॉर्ट टर्म डेट फंड्स में निवेश करते हैं अगर इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ते तो उनके लिए ये एक अच्छी खबर नहीं है। आपने देखा होगा कि शॉर्ट टर्म डेट फंड्स ने कोई अच्छा रिटर्न नहीं दिया पिछले एक साल के टाइम फ्रेम के ऊपर। जो मैंने लास्ट चेक किया था कुछ समय पहले, वहाँ पे जो शॉर्ट टर्म डेट फंड्स थे उनका रिटर्न शायद तीन या चार प्रतिशत के आसपास था। तो अगर आप डेट फंड्स में निवेश करते हैं तो आपके लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है। दोस्तों अगली न्यूज़ आ रही है यहाँ पे जो राकेश झुनझुनवाला जी हैं उन्होंने सत्तर करोड़ रुपए केवल दस दिन में बनाए। तो उन्होंने दस दिन पहले जी एंटरटेनमेंट का शेयर बाय किया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं चौदह सितंबर को उन्होंने बाय किया था, 4.86 मिलियन शेयर्स बाय किए थे दो सौ छत्तीस रुपये पे। और यहाँ पे जी एंटरटेनमेंट और सोनी ने एक मर्जर की अनाउंसमेंट की, जिसके बाद जी एंटरटेनमेंट का शेयर जो है काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ चला गया। वो साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास कुछ ट्रेड कर रहा था। तो दोस्तों यहाँ पे दस दिन के अंदर सत्तर करोड़ जो है उनको यहाँ पे प्रॉफिट हुआ, बेनिफिट हुआ। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है। दोस्तों अगली न्यूज़ आ रही है यहाँ फ्रेश वर्क्स जो लिस्ट हुआ, यहाँ पे कंपनी के 500 एम्प्लॉयज़ जो हैं वो करोड़पति बन गए। ये कंपनी जो है यूएस की स्टॉक मार्केट में जो है इसकी लिस्टिंग हुई है और ये एक सैस बेस्ड कंपनी है। अगर आप इंटरनेशनल स्टॉक्स के अंदर निवेश करते हैं, इंटरनेशनल मार्केट्स में निवेश करते हैं, तो आप इस कंपनी के ऊपर नज़र रख सकते हैं। और इसकी जो इनिशियल ऑफरिंग प्राइस था छत्तीस डॉलर था और ये इक्कीस परसेंट प्रीमियम के साथ वहाँ पे लिस्ट हुआ। तो अगर आप इस कंपनी का बिजनेस मॉडल समझेंगे तो ये भी एक जिसको कह लीजिए फ्यूचर थीम्स वाली कंपनी है, जिसकी चर्चा हम पहले वाले वीडियोस में कर चुके हैं कि हमें ऐसी कंपनीज पे नज़र रखनी ज़रूरी है जो कि आने वाले समय में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो अगर आप ऐसी इंडियन कंपनीज के बारे में जानना चाहते हैं, उनके ऊपर नज़र रखना चाहते हैं, तो उसके अंदर आप इस कंपनी को शामिल कर सकते हैं। और इसके फाइनेंशियल्स भी आप जाके देखेंगे तो काफ़ी अच्छे फाइनेंशियल्स हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के। दोस्तों चलते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर। यहाँ पे बीएसई ने एक करोड़ इन्वेस्टर अकाउंट ऐड किए हैं केवल एक सौ सात दिन के अंदर। मतलब पिछले एक सौ सात दिन के अंदर एक करोड़ और इन्वेस्टर अकाउंट्स यहाँ पे ऐड हुए हैं। तो दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर्स जो हैं उनका पार्टिसिपेशन बढ़ता जा रहा है स्टॉक मार्केट में और इसी वजह से इंडियन मार्केट जो है वो बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट है, जिसको कह लीजिए पूरे विश्व में। तो 6 जून से लेके 21 सितंबर तक टोटल एक करोड़ नए अकाउंट और ऐड किए गए, जिससे बीएसई के जो इन्वेस्टर प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर टोटल आठ करोड़ अकाउंट्स हो गए हैं। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है क्योंकि हमें यहाँ पे पता चल रहा है कि रिटेल इन्वेस्टर्स की पार्टिसिपेशन जो है वो कम नहीं हो रही। अब दोस्तों चलते हैं अगली न्यूज़ के ऊपर। यहाँ पे जो एक महत्वपूर्ण न्यूज़ है कि जो हमारे देश का 180 बिलियन डॉलर का बैक ऑफिस सेक्टर है उसके ऊपर कोई भी जीएसटी नहीं लिया जाएगा। तो अगर आप किसी आईटी एनेबल्ड सर्विसेज या जो फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं आईटी कंपनीज को इससे फ़ायदा होगा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है क्योंकि अगर जीएसटी नहीं लिया जाएगा तो इन कंपनीज का जिसको कह लीजिए बॉटम लाइन इम्प्रूव होगी, तो ऐसी कंपनीज को फ़ायदा मिल सकता है। और ऑब्वियसली ये काफ़ी अच्छी खबर है इस पर्टिकुलर सेक्टर के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे बताया भी गया है कि लगभग 200 के आसपास कंपनीज हैं जो कि इस पर्टिकुलर डिस्प्यूट में शामिल थी। तो इनमें कुछ लिस्टेड कंपनीज भी हैं और उनकी जानकारी आपको ऑनलाइन मिल जाएगी किन कंपनीज को इस पर्टिकुलर न्यूज़ से फ़ायदा होने वाला है। अब दोस्तों चलते हैं कुछ और इंटरनेशनल न्यूज़ के ऊपर। तो यहाँ पे जो चाइना की एवरग्रैंड कंपनी है वहाँ पे उनका एक जिसको कह लीजिए पे आउट पेंडिंग था, वो उन्होंने दिया है या नहीं दिया इसके बारे में भी पूरी जानकारी अवेलेबल नहीं है। लेकिन यहाँ पे इंटरेस्ट पेमेंट जो है बॉन्ड्स के ऊपर इंटरेस्ट पेमेंट 83.5 मिलियन डॉलर का पेंडिंग था, उसकी डेडलाइन जो है वो ओवर हो चुकी है और इसके बाद अब 30 दिन का ग्रेस पीरियड है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है और पूरे विश्व की इसके ऊपर नज़र है कि क्या ये पे आउट किया गया है या नहीं किया गया या इसके ऊपर डिफ़ॉल्ट तो नहीं हुआ। एक्चुअली डिफ़ॉल्ट तब माना जाता है जब वो 30 दिन का ग्रेस पीरियड ओवर हो जाएगा। तो अगर अभी डेडलाइन के ऊपर पेमेंट नहीं भी की गई तो ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है, कंपनी के पास 30 दिन है पे आउट करने को। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है। इसकी वजह से आपने देखा होगा कि ग्लोबल मार्केट्स जो हैं उसके अंदर एक गिरावट देखने को मिली थी। वो एक अलग बात है कि हमारी मार्केट इस समय ग्लोबल क्यूज़ को फॉलो नहीं कर रही, लेकिन यहाँ पे ग्लोबली इसी पर्टिकुलर न्यूज़ की वजह से जो दूसरे देशों की मार्केट है वहाँ पे गिरावट देखने को मिली थी। दोस्तों चलते हैं अगली न्यूज़ के ऊपर। यहाँ पे यूएस से जो है अच्छी खबर नहीं आ रही। वहाँ पे जो वीकली जॉबलेस क्लेम्स हैं वो थ्री लाख फिफ्टी वन थाउजेंड हो गए हैं, मतलब थ्री फिफ्टी वन के, और वर्स देन एक्सपेक्टेड। तो ये जो है ये एक अच्छी खबर नहीं है और ये जो है पिछले हफ्ते से भी इसके अंदर इंक्रीज हुआ है और total first time jobless claims जो हैं वो थ्री फिफ्टी वन के हैं। तो इससे पता लगता है कि इकोनॉमी रिकवर कर रही है या नहीं कर रही, और यूएस की जो इकोनॉमी है वो सबसे बड़ी इकोनॉमी है, तो अगर वो रिकवर नहीं कर रही तो वो एक ओवरऑल अच्छी खबर नहीं है।
दोस्तों यहाँ पे एक फ्री ट्रेड से संबंधित न्यूज़ आ रही है। ये फ्री ट्रेड एक्चुअली बिटकॉइन में हुआ था और इसको नेटवर्क ग्लिच बताया जा रहा है। तो बेसिकली ये जो प्लेटफॉर्म है आप देख सकते हैं, इसका नाम है पाइथ नेटवर्क। यहाँ पे मंडे को बिटकॉइन का प्राइस जो है चौवन सौ डॉलर के आसपास आ गया था, जबकि इंटरनेशनल मार्केट में बिटकॉइन का प्राइस जो है वो लगभग पैंतालीस हज़ार डॉलर के आसपास चल रहा था। तो यहाँ पे इतनी बड़ी जो है गिरावट देखने को मिली इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे। तो ये एक तरीके का कह सकते हैं फ्री ट्रेड था या नहीं था, आप इसको कुछ भी कह सकते हैं, टेक्निकल ग्लिच कह सकते हैं, नेटवर्क इशू कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन अगर प्राइस उस लेवल पे दिखा रहा है तो शायद किसी ने वहाँ पे बाय भी किया होगा, किसी का वहाँ पे ऑर्डर भी ट्रिगर हुआ होगा। तो फ्री ट्रेड सिर्फ हमारी मार्केट में नहीं होते, यहाँ पे आप बिटकॉइन में भी देख सकते हैं कि ये एक तरीके का फ्री ट्रेड यहाँ पे देखने को मिला। दोस्तों चलते हैं अब एक और इंटरेस्टिंग न्यूज़ के ऊपर, जहाँ पे बताया गया है कि अक्टूबर के महीने में बैंक्स में 31 में से 21 दिन छुट्टी रहेगी। तो अगर आप बैंक में कोई काम है आपको अक्टूबर में, या अगर आप बैंक फ्रिक्वेंटली विजिट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि अगले महीने 31 में से 21 दिन बैंक बंद रहेगा। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ थी, तो मुझे लगा कि आपके साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए। दोस्तों अगर आप बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल मुझे देखने को मिला कि जहाँ पे सब्सक्रिप्शन बेस जो सर्विसेज हैं या सब्सक्रिप्शन बेस जो मॉडल हैं वो ग्रो कर रहे हैं, और ऐसा ही कुछ शिफ्ट हमें इंडिया में भी देखने को मिल रहा है, जहाँ पे काफ़ी सारी कंपनीज जो हैं वो सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल के ऊपर काम कर रही हैं। तो अगर आप कोई बिजनेस करते हैं, सर्विस प्रोवाइडर हैं, तो ये आर्टिकल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, जहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है कि सब्सक्रिप्शन पेमेंट्स क्यों इनकी एडॉप्शन इंक्रीज हो रही है, इसके पीछे क्या कारण है। आपने देखा होगा, अगर आप मान लीजिए, मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, अगर आप मान लीजिए कोई मिल्क डिलीवरी ऐप इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे भी आपने देखा होगा कि ये जो मिल्क डिलीवरी ऐप्स हैं ये अभी रिसेंटली सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल पे चली गई हैं, जहाँ पे आपको मंथली एक फिक्स अमाउंट देना होता है और उसके बाद आपकी डिलीवरी जो है वो फ्री रहती है। तो ये इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, अगर आप पढ़ना चाहें, अगर आप बिजनेस करते हैं तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। दोस्तों इस हफ्ते मार्केट में कोई भी मेजर इवेंट नहीं है, तो ऐसा कोई भी इवेंट नहीं है जिससे मार्केट के अंदर कुछ इम्पैक्ट पड़े। तो दोस्तों अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब आप Stock Market के प्रति काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं और इसको अच्छे से सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। तो एक बहुत मशहूर गाना है जो कि अब आपके लिए मैं प्ले करूँगा।
अरे गोलमाल है सब गोलमाल है।
तो दोस्तों आज की वीकली वाणी में कोई एक न्यूज़ ऐसी ज़रूर होगी जिसको सुनने के बाद आपको ये गाना याद आया होगा। तो ऐसी कौन सी न्यूज़ है जिसको सुनने के बाद आपको ये गाना याद आया? आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूंगा और मुझे उम्मीद है कि आपको आज का वीकली वाणी का एपिसोड पसंद आया होगा। वीकली वाणी का एपिसोड पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। अगर आप आने वाले समय में इसी तरह जानकारी से भरपूर और ज्ञानवर्धक वीडियोस देखना चाहते हैं, चैनल को ज़रूर Subscribe करिए। Subscribe के ऑप्शन इस समय आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है। आप नीचे दिखाए गए लाल रंग के Subscribe बटन को भी दबा सकते हैं। उसके साथ दिखाए गए बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन तुरंत आपको अपनी ऐप या ईमेल के ऊपर मिल जाए। तो दोस्तों इस वीडियो का एक डिस्क्लेमर भी है जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। ये वीडियो मैंने सिर्फ एक एजुकेशन, Learning और इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए बनाया था। यहाँ पे मेरी आपको कोई सजेशन, सलाह या राय नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक या इंडेक्स में बाय, सेल या होल्ड की पोजीशन बनाएं। किसी भी निवेश या ट्रेड से पहले अपने फाइनेंशियल प्लानर या इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र की सलाह ज़रूर ले लें। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नई सीख के साथ, एक नई Learning के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें।